अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome back to another video. तो करते हैं जी आज की वीडियो का आगाज़। अच्छा, मैंने ना Emirates auction से गाड़ी ली थी अपनी, ये जो जिसमें अभी बैठा हुआ हूँ, और मैंने इसकी थोड़ी सी डिटेल से वीडियो अपलोड की थी यूट्यूब पे। तो वहाँ हम बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे भाइयों के और पूछ रहे थे डिटेल के Emirates auction से गाड़ियाँ कैसे खरीदी जाती हैं। तो वो मैं पूरी डिटेल बताऊंगा जी इस वीडियो में। वीडियो लास्ट तक देखिएगा, एंड तक देखिएगा, कोई चीज़ स्किप मत कीजिएगा ताकि आपको पूरी समझ आ जाए कि Emirates auction से हम गाड़ी कैसे बाय कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको ये गाड़ी दिखाता हूँ और साथ में अपने स्क्रीनशॉट्स भी दिखाता हूँ कि मुझे ये गाड़ी कितने की मिली और मैंने पेमेंट कैसे की, कितने दिनों में मुझे ये गाड़ी मिली और क्या जो भी सारी इसकी डिटेल है ना वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जी तो व्यूअर्स, ये है वो जी वो गाड़ी जो मुझे मिली है दो हज़ार एक सौ दिरहम में। आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। इसकी जो मैंने बिड की थी Emirates auction से, जो मुझे ये टोटल घर पे पड़ी थी ना वो तीन हज़ार तीन सौ समथिंग थी, ठीक है। और उसके बाद फिर मैंने इसके ऊपर थोड़ा बहुत काम करवाया था और काम करवाने के बाद ये गाड़ी की ये कंडीशन है। और तकरीबन दो से तीन माह हो गया मुझे ये गाड़ी ड्राइव करते हुए, बहुत ज़बरदस्त चल रही है। तो मैं आपको पूरी डिटेल देता हूँ जी कि गाड़ी कैसे बाई कर सकते हैं हम Emirates auction से। जी तो व्यूवर्स, ये है Emirates auction का ऐप, ये आपने इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद जी अगर आपने गाड़ी लेनी है तो आपको इसमें डिपॉज़िट करवाना पड़ता है। अगर आपने खाली गाड़ियाँ देखनी है तो आपको डिपॉज़िट करवाने की ज़रूरत नहीं है। तो डिपॉज़िट करने के लिए जी आप यहाँ जाएं, यहाँ से जाके आप माई डिपॉज़िट चेक करें। यहाँ पे ये मेरा करंट डिपॉजिट जो है वो सात दिरहम है, क्योंकि मैंने जब गाड़ी ली थी तब से मेरे सात दिरहम बाकी पेंडिंग ही है, तो ये मैंने रिफ़ंड नहीं थे की अपनी बाकी पेमेंट के साथ। तो यहाँ पे आप जो है ना पेमेंट कर सकते हैं, चेक के ज़रिए भी, बैंक डिपॉजिट के ज़रिए भी, और क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। और इसको आप रिफ़ंड कर सकते हैं जी, तकरीबन रिफ़ंड अगर आप करेंगे तो एक हफ़्ते में आ जाते हैं, कभी कभी दो दिन में भी आ जाते हैं, तीन दिन में भी। इसमें कोई आपका पैसा कट नहीं किया जाता। अगर आप बिड लगाते हैं, विन करते हैं, नहीं करते, किसी सूरत में भी आपके इसमें से पैसे नहीं काटे जाते। तो चलें अभी गाड़ी देखते हैं। तो ये गाड़ी की पिक्चर से जो है ना बहुत ध्यान से देखिए, देखा कीजिएगा। और ये जो लिखा हुआ है ना, ये conditional on provider approval GCC, कुछ गाड़ियों का इंजन नहीं होता जी, ये आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा। वहाँ यहाँ लिखा होता है नो इंजन, ठीक है? तो वो गाड़ी आप बाय मत कीजिएगा अगर आप यूज़ के लिए इस्तेमाल ले रहे हैं तो, ठीक है? उसके इंजन नहीं होता, वो मोस्टली लेते हैं स्क्रैप वाले। और कुछ गाड़ियों के जो है ना वो ऊपर लिखा होता है, जैसे ये लिखा है ना टोयोटा इको 2003, आगे लिखा होता है स्क्रैप विदाउट डॉक्यूमेंट्स। अगर ऐसा लिखा है तो वो गाड़ी भी आप मत लीजिएगा, वो सिर्फ़ और सिर्फ स्क्रैप के लिए होती है, वो गाड़ियाँ आपके नाम पर रजिस्टर नहीं हो सकती। तो ये दो चीज़ें लाज़िम देखना। उसके बाद फिर ये पिक्चर्स ही हैं, इसके ऊपर आप देख सकते हैं जो भी काम होने वाला है। बेहतर है अगर आपका कोई मैकेनिक है तो आप उसको साथ बिठा दें, क्योंकि आप जैसे फ़िज़िकली आप इस गाड़ी को नहीं देख सकते तो इस, इस ऐसी हालत में ही देख के आपने बिड लगानी है और देखना है कि क्या ये गाड़ी आपको लेनी चाहिए या नहीं। अच्छा, ये गाड़ियाँ बाकी जो ऑक्शन है वहाँ पे आप फ़िज़िकल जाके देख सकते हैं, लेकिन उनकी प्राइसेस थोड़ी महंगी आती है और ये गाड़ियों की प्राइस थोड़ी सस्ती होती है, क्योंकि इन ऑक्शन वालों ने गाड़ियाँ बाय नहीं की होती। मतलब कोई बैंक की गाड़ी होती है, कोई बंदा छोड़ के चला गया, कंट्री छोड़ के चला गया, ऐसे ही पड़ी है, बल्दिया वालों ने उठा के ये गाड़ी फेंक दी, तो इसलिए इन गाड़ियों का रेट जो है ना वो काफ़ी मुनासिब होता है। लेकिन ये है कि बिड लगाने से पहले आप पिक्चर से जो है ना गाड़ी का अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये गाड़ी किस कंडीशन में है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लाज़िम देखा करें। पिक्चर देख लिए, अगर आपको गाड़ी की समझ आ रही है तो फिर ये बिड जो है ना अभी सात सौ दिरहम इसकी लगी है और छः लोगों ने इसको बिड लगा ली हुई है, ठीक है। अगर आपको गाड़ी पसंद आती है तो यहाँ सबसे पहले आप इसके डिलीवरी चार्जेस चेक करें। आपने जिस एरिया में गाड़ी उतरवानी है वहाँ का एड्रेस इधर लिखें। फॉर एग्जांपल मैं दुबई लिखता हूँ, दुबई के किसी एरिया में भी आप उतरवाएँ तो सेम ही डिलीवरी चार्जेस आएंगे। हंड्रेड दिरहम इसके डिलीवरी चार्जेस हैं, ठीक है। ये चेक लाजिम की कर लिया करें, क्योंकि अगर दूसरी स्टेट में गाड़ी है तो डिलीवरी चार्जेस ज़्यादा आते हैं। उसके बाद फिर ये टर्म्स एंड कंडीशन ये लाजिम चेक किया करें। इसमें जी 2000 दिरहम से मैं आपको ये आप देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको सरसरी सी बात समझा देता हूँ। 2000 दिरहम से अगर बिड ऊपर जाती है किसी भी गाड़ी की तो उसकी 500 दिरहम जो है ना कमीशन फ़ीस होती है जो ऑक्शन वाले लेते हैं, ठीक है। जैसे गाड़ी है जिस तरह की भी है वैसी आपको मिलेगी, आप ये नहीं कह सकते कि ये गाड़ी इस कंडीशन में क्यों है, ठीक है। उसके बाद फिर जितनी भी आपने बिड लगानी है उसके बाद अप्रूवल के लिए जाता है, जिस बंदे की गाड़ी है, बैंक की है, किसी भी ऑक्शन वालों की है, वो अप्रूवल देंगे तो ही गाड़ी आपके नाम पर आएगी। और अगर अप्रूवल आ जाती है तो उसके अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर आपको पेमेंट करनी है, ठीक है। और पेमेंट मैंने आपको पहले भी बताया, आप डिपॉजिट से नहीं कर सकते, आपको अलग से जो है ना पेमेंट करना पड़ेगी। और अगर आप नहीं करते तो ये डिले चार्जेस ये आप पढ़ सकते हैं। अच्छा, ये छः नंबर पे है जी डॉक्यूमेंट्स, ये लाजिम देखा करें। कुछ गाड़ियों के डॉक्यूमेंट्स नब्बे दिन के बाद आते हैं, कुछ गाड़ियों के सिक्सटी फोर्टी फाइव डेज़ के बाद आते हैं, कुछ गाड़ियों के ट्वेंटी वन वर्किंग डेज़। तो इस गाड़ी के ट्वेंटी वन वर्किंग डेज़ में आएंगे, यानी कि तकरीबन एक महीने के बाद आएंगे, ठीक है। और जितनी भी प्राइसेस होती हैं ना जी, उसके ऊपर पाँच परसेंट का वैट लगता है।
फिर ये दस नंबर पे आ जाता है जी पोसेशन सर्टिफिकेट। इस गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स जो है ना बाई कोरियर आपके पास आ जाएंगे, हियाज़ा जिसे कहते हैं, ठीक है, वो हियाज़ा आपको मिल जाएगा और उसके दो सौ दिरहम अलग से हैं। तो लेट से अच्छा ये स्पेसिफिकेशन भी यहाँ आप देख सकते हैं इस गाड़ी की डिटेल। ये टोयोटा इको है, 2003 मॉडल है, ये इसका चेसिस नंबर है, ये पेट्रोल है, इसकी चाबी भी। अच्छा, कुछ गाड़ियों की चाबी नहीं होती, की नहीं होती, तो वो गाड़ियाँ जब आपके पास डिलीवर होती हैं तो आप उसको नई गाड़ी, नई चाबी जो है बनवाना पड़ती है। किसी की 150 में बन जाती है, 100 की बन जाती है, कुछ गाड़ियों की महंगी बनती है, पाँच छः सौ दिरहम भी लग जाता है। तो ये चेक कर लें। उसके बाद <clears throat> अच्छा, अभी ये देखें करंट प्राइस जो है वो सेवन हंड्रेड दिरहम लगी हुई है, ठीक है। और लास्ट मोमेंट में ना जब ये टाइम रिमेनिंग अगर आपको नज़र आ रहा है तो ये अभी चार घंटे तकरीबन पाँच घंटे इसके बाकी हैं। तो लास्ट जो दस पंद्रह मिनट बीस मिनट होते हैं होते हैं ना, तब ही गाड़ियों की जो बिड लगती है ज़्यादातर। और अगर लास्ट एक मिनट रह गया तो किसी ने बिड लगा दिया तो वो ऑटोमेटिकली जो है ना उसका जो टाइम है वो तीन मिनट बढ़ जाता है, ताकि बाकी दूसरे बिडर्स भी बिड लगा सके, ठीक है, तो वो बढ़ जाता है, ठीक है। <clears throat> ये हो गया। अगर आप विन कर जाते हैं, ठीक है, तो इसके ऊपर फिर ये टाइम ख़त्म हो जाएगा, इधर आ जाएगा अंडर अप्रूवल। अप्रूवल आपको एक दिन या दो दिन के अंदर अंदर अप्रूवल आ जाती है। उसके बाद फिर आपको इस गाड़ी की पेमेंट करना होती है विद इन फोर्टी एट आवर्स। जब अप्रूवल आ जाए उसके फोर्टी एट आवर्स के अंदर आपने इन, ये आपको एक डिटेल ईमेल आती है ना, उसमें आपने इनका जो अकाउंट है उसमें आपने डिपॉजिट करवाना है। डिपॉजिट होने के बाद आपको गाड़ी डिलीवर हो जाएगी जी तकरीबन एक एक से दो दिन में, मैक्सिमम सात दिन होते हैं, लेकिन एक दो दिन के अंदर अंदर ये गाड़ी आपको डिलीवर कर देते हैं। और उसके बाद फिर आप गैराज वाले से जो उसका काम होने वाला होता है, छोटा मोटा काम होता है, वो आप करवाएं। तो एक महीने के बाद जैसे इसके डॉक्यूमेंट्स लिखे हैं ट्वेंटी वन डेज़, तो वो मिल जाएंगे जी आपको। आप गाड़ी की पासिंग करवाएं, इंश्योरेंस करवाएं। अगर आपने गाड़ी अपने नाम पे करवानी है तो आप अपने नाम पे करवा सकते हैं। अगर आपने गाड़ी बेचनी है, प्रॉफिट लेना है, तो भी आप कर सकते हैं। जो हियाज़ा आपके नाम पे बना होगा ना पेपर, उससे आप वो गाड़ी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सिर्फ आपने पासिंग करवा के देनी है, उसके बाद इंश्योरेंस भी अगला बंदा करवाएगा और गाड़ी भी उसके नाम पर रजिस्टर्ड हो जाएगी। तो ये थी जी आज की वीडियो। I hope कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको मज़ीद कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में छोड़ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। बहुत शुक्रिया।